नमस्कार दोस्तों, जो Bangladesh का नया प्रेसिडेंट है वही नोबेल प्राइज जीतने वाला muhammad yunus, नाम याद रखना मोहम्मद आता है बीच में, वो joe biden के साथ बढ़िया जफ्फियां डाल रहा था अमेरिका में जाकर, और वहां पर जफ्फियां डालते हुए उसने उसके कान में बोला, We did it Joe, आपने Bangladesh में हमारी मदद करी गवर्नमेंट को गिराने के लिए, अब भारत में MODI जी की गवर्नमेंट को गिराना है। ये देखिए आप तस्वीर, वहाँ पर ये क्लिंटन एक फाउंडेशन है, उसके अंदर ये गया था मिलने के लिए। और आपको मालूम है क्लिंटन जो हैं इनके साथ कितने गहरे संबंध हैं इस आदमी के, ऐसे ही नोबेल प्राइज़ नहीं मिल गया। ये भी समझाऊंगा कि नोबेल प्राइज़ किस चीज़ के लिए मिला था। कोई धर्म का काम नहीं किया इस आदमी ने, इसको गंद डालने के लिए ही और जो ये डीप स्टेट है इसके चीज़ों को पूरा करने के लिए इसको नोबेल प्राइज़ दिया गया था। अब ये बिल्कुल आपको प्लेफुल सी चीज़ लगेगी कि कान में बोला है We did it Joe, but मुद्दा बहुत गंभीर है क्योंकि ये भारत को टच करता है। आपको मालूम है Yunus ने वहां पर जाकर एक काम और भी किया, उसने एक तरह से बिल्कुल पर्दाफाश कर दिया इस पूरे ऑपरेशन का जो किया गया था Sheikh Hasina की गवर्नमेंट को घेरने का। बड़े कॉन्फिडेंटली उसने बोस्ट किया, एक वर्ड यूज किया, we, we managed to do it. What do you mean by we? यानी कि उसने ओपनली बोल दिया है कि अमेरिका और Yunus ने दोनों ने मिलकर Hasina की गवर्नमेंट को गिरा दिया, और Hasina जो थी उसको रियलाइज ही नहीं हुआ कि उसकी गवर्नमेंट को गिराने के लिए इतनी बड़ी साजिश खेली जा रही है। जब तक वो रियलाइज करती it was too late. Plus उसने वहां जाकर एक काम और बोला जो मैं बार बार बोलता हूं, उसने बोला है अमेरिका को, किसने? यही muhammad yunus ने, we want your help in the future. उसने ये नहीं बोला कि मुझे पैसे चाहिए, कोई economic package चाहिए, कुछ नहीं। We want your help in the future also. किसके लिए? जो गवर्नमेंट गिरनी थी वो तो गिर दी, जो गवर्नमेंट बनानी है वो खुद बना लेगा। और हमें सबको पता है कि ये एक ही टारगेट है कि जिस तरह से Bangladesh की गवर्नमेंट को गिरा गया है, MODI जी की गवर्नमेंट को अब गिराना है। And for this he needs help of USA. जिस तरह से उन्होंने अमेरिका ने, कि अमेरिका के डीप स्टेट ने Bangladesh में गवर्नमेंट को घेरने के लिए उनकी हेल्प करी, टारगेट है regime change in in Bharat. Yunus ने एक चीज और बोली कि उसने खुद ने और महफूज आलम, ये दो लोग थे जिन्होंने अपना दिमाग लगाया इस रजीम चेंज को पूरा करने के लिए। अब ये महफूज आलम है कौन? ये महफूज आलम, आप देखिए जो फोटो है उसके ऊपर वही साथ में जो आदमी खड़ा हुआ है वो है महफूज आलम, जो बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में आपको दिखाई देता है, और साथ में एक वुमन भी खड़ी है इसके साथ।
ये लीडर है हिजबुत तहरीर का। ये एक टर्किश इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, बैंड है बहुत कंट्रीज में, लेकिन Bangladesh में बैंड नहीं है और अनऑफिशियली ये भारत के अंदर भी ऑपरेट करते हैं। और ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑपरेट करती है जमात इस्लामी के साथ मिलकर। और ये चाहते क्या हैं कि पूरी दुनिया में शरिया लॉ एस्टेब्लिश हो, यानी कि ग्लोबल कैलिफेट ये एक ऑर्गेनाइजेशन या कंट्रीज बनाना चाहते हैं जहां पर शरिया लागू होना चाहिए। और भारत के ऊपर इनकी नज़र बहुत देर से है। Yunus ने अभी इस महफूज आलम को, जो इतनी बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का हेड है, उसको स्पेशल सेक्रेटरी भी बना दिया। अब ये मूव जो है जानबूझकर करी गई है, यानी कि उसने बता दिया कि कौन सी फोर्सेस एट प्ले हैं। दो मेजर ग्रुप्स इकट्ठे होते हैं Bangladesh के अंदर और एक अनरेस्ट को ये जन्म देते हैं, अनरेस्ट जिससे कि गवर्नमेंट को घेरा जाए। जमात इस्लामी ये थी और साथ में जो लीडर थे ऑपोजिशन के, बांग्लादेश नेशनल पार्टी, उन दोनों को इकट्ठा किया गया, यानी कि दो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस और ऑपोजिशन दोनों इकट्ठा कर कर वो क्या करती हैं, एक गवर्नमेंट को घेर देती हैं। और जो ये Bangladesh के नेशनल पार्टी है, यानी कि ऑपोजिशन पार्टी खालिदा जिया की, आपको याद होगा उसका जो बेटा है वो लंदन में राहुल गांधी को मिला भी था, जो किसी ने बताया भी है कि इनकी सीक्रेट मीटिंग हुई थी और राहुल गांधी ने बोला रेजिम चेंज आप कीजिए, उसके बाद आप भारत में हमारी रेजिम चेंज करने में हमारी मदद कीजिए। यानी कि आज हम आपकी मदद करते हैं Sheikh Hasina की गवर्नमेंट को घेरने के लिए, कल को आप हमारी गवर्नमेंट को घेरने की हेल्प करना। और आपके तो पाँच छः करोड़ कॉकरोच भारत में ऑलरेडी हैं, उनको बस आपने इशारा करना है दंगे करवाने के लिए, बाकी काम मैं कर लूँगा। ये जो मीटिंग है ये एक बांग्लादेशी जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने बताया भी था, जिन्होंने क्लेम किया था कि जो राहुल गांधी है उसने ये डिस्टेबलाइज करने के लिए हसीना गवर्नमेंट को आशीर्वाद भी दिया है। और अभी तो जो फायर अभी जल रही थी उसके अंदर तेल डालने का काम और कर दिया कि जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं कहाँ पर आ, दुनिया में, जैसे अलकायदा है, इनके झंडे भी प्रोटेस्ट के अंदर देखे गए हैं Bangladesh के अंदर। क्या आपको वो झंडे भारत में दिखाई नहीं देते? जब भी यहाँ राहुल गांधी की कोई भी यहाँ पर रैली होती है उसमें सारे या तो पाकिस्तान के या जमाते, जो जितनी भी इनकी जमाते, डॉग, बिल्ला, कुत्ता, बिल्ली जो भी होती हैं इनकी, गधे, वो सबकी जमातों के झंडे वहां पर लहराए जाते हैं। क्या आपको नहीं लगता कि बहुत बड़ा एक लार्जर ऑर्केस्ट्रेटेड मूवमेंट Bangladesh में किया गया और वही चीज़ें भारत में भी की जा रही हैं? Bangladesh के अंदर जैसे उसने बोला है muhammad yunus ने, we did it Joy, now next you know what to do. वही चीज राहुल गांधी भी बोल रहे हैं कि सारे ग्लोबल जिहादी नेटवर्क को इकट्ठा किया जाए। Bangladesh में उन्होंने टेस्ट कर लिया, अब भारत की बारी है। दोस्तों इसके साथ एक और चीज भी है जो है सीआईए का कनेक्शन।
अनसीन हैंड है Bangladesh के अंदर सीआईए का, लेकिन भारत के अंदर वो अनसीन हैंड अब सीन हो गया है। राहुल गांधी जाता है यूएसए में, वहां जाकर डीप स्टेट को बोलता है भारत की तरक्की को रोक दीजिए। और आपको मालूम है सीआईए कौन है? ये दुनिया की सबसे लार्जेस्ट हिडन वे में ऑपरेशन करने का एक नेटवर्क है और ये एजेंसी ऐसी है जिसके लिंक हमेशा ही रहे हैं इस्लामिक स्टेट के साथ, अलकायदा के साथ, और इनके फिंगरप्रिंट्स रहे हैं जब भी किसी गवर्नमेंट को गिरना होता है या कोई दंगे करवाने हो, सीआईए का हाथ हमेशा ही रहा है। शेख हसीना की जो गवर्नमेंट है वहां पर भी यही हुआ। वहां पर शेख हसीना ने कोई रिजर्वेशंस थी उसे खत्म कर दिया गया, हाई कोर्ट ने ओवर रूल किया उसको और सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा से हामी भर दी। इसके बाद भी ना तो हाई कोर्ट ना सुप्रीम कोर्ट इनके अगेंस्ट दंगे नहीं हुए। दंगे किसके अगेंस्ट हुए? गवर्नमेंट के अगेंस्ट, जबकि गवर्नमेंट का कोई लेना देना था ही नहीं इसमें। आपको दंगे करने थे सुप्रीम कोर्ट के बाहर जाके करते, वायलेंट अपराइजिंग वहां करते, लेकिन नहीं, वहां नहीं किया, हाई कोर्ट के बाहर चले जाते, लेकिन फोकस था हमेशा ही शेख हसीना की गवर्नमेंट को घेरना। क्या भारत में यह कुछ नहीं होता? हमने यहाँ पर किसानों का एक बिल पास किया, सारी पार्टीज इन्वॉल्व थी, जब पास हो गया उसके बाद गन डालना शुरू कर दिया, क्योंकि बाहर से इंस्ट्रक्शन आ गए थे इनको भड़काओ। और भड़काया भी किसको? पंजाब के सिखों को सिर्फ, कोई और भड़का नहीं है पूरे देश में। क्या वही स्ट्रेटजी आपको भारत में दिखाई नहीं देती? उसके बाद भी जितने भी दंगे हुए हैं हमेशा किसी ना किसी अनवांटेड रीजन के कारण ये दंगे कराए जाते हैं। भाई मणिपुर के अंदर आप देख लीजिए, ये ब्रॉडर स्ट्रेटजी है पूरी की पूरी जो भारत में भी अब लागू होनी शुरू हो गई। मणिपुर में दंगे हुए, सेम वही कंट्रोवर्सी, हाई कोर्ट से कोई ना कोई एक जजमेंट आया कि जो एससी स्टेटस है मैती जो कम्युनिटी है उसके ऊपर प्रोटेस्ट शुरू हो गए। भाई हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया है और लोगों ने बोलना शुरू कर दिया चीफ मिनिस्टर की जो गवर्नमेंट है बीरेन सिंह की, वो गवर्नमेंट को गिरा जाए, चीफ मिनिस्टर को रिजाइन करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने बाद में रिवर्स भी कर दिया हाई कोर्ट के डिसीजन का, लेकिन वायलेंस जो है वो रुका नहीं। एम एक ही था कि जो बीरेन सिंह की जो गवर्नमेंट है उसे घेरा जाए। ये भी एक ऑर्केस्ट्रेड मूवमेंट थी, पार्ट ऑफ ग्लोबल स्ट्रेटजी, जिसको इंजीनियर किया गया था सीआईए और हमारे पप्पू बाबा की तरफ से। अब आते हैं यूनुस का रोल क्या था, स्टूडेंट लेड रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन बोल रहा हूं मैं, जो कि Bangladesh में हुआ, क्योंकि इसका लिंक भारत के साथ बहुत डीपली है। ये यूनुस वही है जो राहुल गांधी को बड़ी बार ये यूएसए में मिल चुका है। ये खुद एक पपेट है अमेरिका का, और राहुल तो पपेट हमेशा ही रहा है जी किसी का भी जो भारत में गवर्नमेंट को घेरने की उसकी हेल्प करे। आपको मालूम है कि यूनुस ने बड़े प्राउडली रेवोल्यूशन लेके आने की बात बोली थी और वो क्लेम भी करता है कि वो पर्सनली इस मूवमेंट को चलाना चाहता था।
बच्चों को भड़काया गया। क्या भारत में बच्चों को भड़काने की कोशिश राहुल ने नहीं करी? और आप देखिए कि Yunus है कौन, ये पपेट है इनविजिबल स्टेट यानी कि डीप स्टेट का, अमेरिका का। इसे नोबेल प्राइज क्यों दिया गया था? किसी धर्म के काम करने के लिए नहीं, क्योंकि इसने एक ग्रामीण बैंक शुरू किया था जहां पे छोटे छोटे लोन ये गरीब औरतों को, जो गांव की लेडीज होती हैं, उनको देता था। रेट ऑफ इंटरेस्ट होता था 25%, यानी कि इस्लाम को फॉलो करने वाला, जहां पर लोन के ऊपर इंटरेस्ट देना और लेना हराम होता है, इस हरामी ने 25% रेट ऑफ इंटरेस्ट पर उन गरीब औरतों को पैसे दिए। और क्योंकि इसने गरीब लोगों को लूटा था, उसके लिए इसको एक जिसको बोलते हैं कि नोबेल प्राइज मिल गया। और दोस्तों, इसका जो ग्रामीण बैंक है ये मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए ये मशहूर था, यानी कि काले धन को वाइट करने के लिए ये चीज़ को यूज़ करता था। और वो सारा पैसा आता कहाँ से था? ड्रग से, ह्यूमन ट्रैफिकिंग से, टेररिज्म से, लड़कियों को बेचने का धंधा करते थे ये लोग, और वहां से पैसे निकलते थे। और जो आदमी ये बड़े बड़े महान काम करता है उसी को नोबेल प्राइज मिलता है। ओबामा ने आईसिस खड़ा किया, उसको नोबेल प्राइज मिल गया। उसने 4 युद्ध शुरू किए, उसको नोबेल प्राइज मिल गया। और मोदी जी हैं, नोबेल प्राइज लेने के चक्कर में युद्ध खत्म करने की कोशिश करते हैं, नहीं मिलेगा। मोदी जी, नोबेल प्राइज तभी मिलता है जब आप ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ड्रग्स, टेररिज्म, इस चीज़ों में आप लीन होते हैं, युद्ध शुरू करते हैं, तभी आपको नोबेल प्राइज मिलते हैं। अभी आप देख लेना, जो नेतन्याहू हैं इसराइल के, उनको नोबेल प्राइज मिलने वाला है, क्योंकि उन्होंने सारे मुसलमान कंट्रियों के साथ युद्ध शुरू कर लिया है। अकेला आदमी है, किसी की हेल्प नहीं मांगी उसने और किसी की परवाह भी नहीं करता। युद्ध कर दिया है और घर में ठोक के आ रहा वो। आप कहते हैं मैं घर में घुस के मारूंगा, वो मारता नहीं है, ठोक के आता है। दोनों में बड़ा फर्क है। ठोकना वो होता है जिसकी आवाज दूर तक पहुंचे, ये पूरी दुनिया में गूंज रही है। और यहाँ पर मोदी जी आराम से अभी भी पुरुषोत्तम राम बन के बैठे हैं कि यार मेरी ना छवि के ऊपर कोई दाग ना लग जाए, कहीं मेरा नोबेल प्राइज मेरे हाथ से ना निकल जाए। मोदी जी नहीं मिलने वाला, भूल जाइए। दोस्तों, अब आते हैं दोबारा से Yunus के ऊपर कि ये Yunus है, इसने इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन शेख हसीना गवर्नमेंट ने शुरू कर दी थी, इनिशिएट करी कि भाई ये Yunus जो है ये मनी लॉन्ड्रिंग करता है, काले धन को वाइट कर रहा है, ये सारी धांधली का काम मैं बाहर पर्दाफाश करूंगी। और जैसे ही उसने पर्दाफाश करने की बातें बोली, शेख हसीना की गवर्नमेंट को गिराने की साजिश शुरू हो गई। और आपको याद होगा जो यूएस की जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होती थी हिलरी क्लिंटन, 2011 में उसने भी अपना इन्फ्लुएंस यूज किया था वर्ल्ड बैंक के ऊपर कि Yunus के ऊपर इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई है, इसलिए वर्ल्ड बैंक को बोल दिया कि जो लोन हम Bangladesh को देने वाले हैं उसे रोक दिया जाए। आपको याद होगा कि वहां पे एक पद्मा ब्रिज का कोई प्रोजेक्ट था, उसके लिए फंडिंग चाहिए थी 1.2 बिलियन डॉलर की, रोक दी गई सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके जो पपेट है Yunus, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई थी। यानी कि आप समझ सकते हैं कि Yunus और क्लिंटन्स के जो ये रिलेशंस हैं ये कितने पुराने हैं और कितने गहरे हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ जो डीप स्टेट है और सोरोस का कनेक्शन भी बीच में आता है। ये सारी बातें मैं क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि ये सारे कनेक्शन वो हैं जो राहुल गांधी के साथ भी हैं। Yunus मोहम्मद जो है वो और राहुल में कोई फर्क नहीं है। दोनों अपनी कंट्री की गवर्नमेंट्स को घेरना चाहते हैं, जिहादियों को कंट्रोल देना चाहते हैं, डीप स्टेट के एजेंडे के हिसाब से काम करना चाहते हैं और कुछ भी नहीं है। और जो ये डीप स्टेट है, ये आपको लगेगा यार हम बार बार बोलते रहते हैं, ये है क्या भाई? ये डीप स्टेट वही है जो हिलरी क्लिंटन और ओबामा के साथ मिलकर ये पॉलिटिक्स को कंट्रोल करते हैं। ओबामा ने 2009 में इस Yunus को पहले तो अवार्ड दिया, कौन सा? प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम, यानी कि हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है किसी भी आदमी के लिए। वैसे तो कॉकरोच है, इसको आदमी बोलना नहीं चाहिए muhammad yunus को। ये माइक्रो फाइनेंसिंग का पायनियर बोलता है अपने आप को। इसको बोला गया ये एम्बेसडर है किस चीज का? मैं तो बोलूंगा ग्लोबल एलीट जो होती है, यही डीप स्टेट, ये उसका एम्बेसडर है। इसका गरीबों से कोई लेना देना ही नहीं है। और राहुल गांधी का भी ना गरीबी से ना गरीबों से कोई लेना देना नहीं, दूर दूर तक। युवराज है, युवराज की तरह ही काम करता है वो, वही बेवकूफ वाले। तभी उसको घर भी जो है मोहम्मद तुगलक रोड पर दिया गया है राहुल गांधी को। और जो माँ है, क्योंकि 10 नंबरी है तो 10 जनपद पे उसको घर दिया हुआ है। ये बाई चांस नहीं हो सकता, ये भी नोट करना। अगली बात, अब पूरी जो ये गेम है उसके अंदर की प्लेयर आता है जॉर्ज सोरोस। वो आदमी जो हमेशा ही अपने फंड्स को और अपने इन्फ्लुएंस को यूज करता है ग्लोबल जो है गवर्नमेंट्स में घेरने के लिए। MODI जी के गवर्नमेंट को घेरने के लिए भी उसने कितना ज़्यादा पैसे लगाए थे आप समझ सकते हैं। और राहुल गांधी के कनेक्शन किसके साथ थे? सुना सुनीता विश्वनाथ, यही लेडी वो बीच में बैठी है, राहुल गांधी के साथ में सर्कल किया हुआ है। ये कौन है? ये वही है जो सोरोस के नेटवर्क की लेडी है और रेजिम चेंज के लिए मानी जाती है, स्ट्रेटजीज बनाती है कि दूसरे कंट्रीज की गवर्नमेंट्स को कैसे घेरा जाए। दोस्तों इतना बड़ा जियोपॉलिटिकल गेम चल रहा है। बांग्लादेशी जर्नलिस्ट जो हैं उन्होंने कितनी बार बोल दिया कि खलीदा जिया का जो लड़का है वो लंदन में जाता है और राहुल गांधी को मिलता है इनके कंट्री की गवर्नमेंट को घेरने के लिए। और ये सारे कनेक्शन आपको पता लग गए, ये वही कनेक्शन हैं जो मणिपुर में गंद डाल रहे हैं, जो क्रिश्चियन ड्रग स्टेट बना बनाना चाहते हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर। वहां पर जैसे ही ड्रग्स के ऊपर हमने हाथ डाला कि ये सारी जो खेती हो रही है इसको बंद किया जाए, इमीडिएटली सीआईए, डीप स्टेट, सोरोस, ये सारे के सारे बाहर निकल गए कि कहीं मणिपुर सॉल्व ना हो जाए। ये जो नारकोटिक्स का हब बन गया है, वहां पर बीजेपी के, के साथ लड़ाई नहीं है, नारकोटिक्स की लड़ाई है। और ये पूरा का पूरा इन्फ्लुएंस चाइना से लेकर इंडिया से लेकर बे ऑफ बंगाल तक ये घूमता है। ये जो सारा कुछ हो रहा है ये बड़ी ही सोची समझी साजिश है। और Yunus ने क्या किया, अमेरिका में जाकर बाइडन के कान में एक ही बात बोली, We did it Joe, now what next, now we want this game to go to Bharat. यानी कि भारत में जाकर अब MODI की गवर्नमेंट को गिराना है। और साथ में उसने ये भी बोल दिया कि जो तुम मिलिट्री बेस Bangladesh में चाहते थे वो तुम्हें मैं दे दूंगा, चिंता मत करो, थोड़े दिन वेट करो, this will come to you. यानी कि इन अदर वर्ड्स Yunus ने क्लेम कर लिया है कि अगले पाँच छह साल तक तो वो इस कंट्री को स्टेबलाइज करने के लिए गवर्नमेंट में रहेगा, यहां पर इलेक्शंस को इतनी जल्दी नहीं करवाने वाला जब तक अमेरिकन इंटरेस्ट सिक्योर ना हो जाए। और अमेरिका का इंटरेस्ट क्या है? उसका इंटरेस्ट है भारत के पास एक नेवल बेस बनाना, ताकि चाइना को तंग कर, करने की वो दिखाएगा कि वो चाइना को तंग कर रहा है, अल्टीमेटली उसको भारत को ही तंग कर रहा है। दोस्तों ये सारी सारी जो चीज़ें हैं इतनी डीप रूटेड हैं, हमारा मीडिया नहीं कवर करेगा इसको। क्यों? क्योंकि इसमें चाइना घेरे में आता है, डीप स्टेट एक्सपोज होता है। और जो बाइडन है, बाइडन की ये थर्ड टर्म चल रही है, बाइडन की नहीं है, ओबामा की थर्ड टर्म चल रही है, आप सबको मालूम है। और बाइडन ने एक ही काम किया, उसने Bangladesh को एक पॉन की तरह, एक मोहरे की तरह यूज किया है। वहां पर इस्लामिस्ट को खड़ा कर दिया, तालिबान कंट्रोल्ड रीजन्स बन चुके हैं वहां पर। और एक ही मुद्दा है कि वहां पर जो सक्सेस मिली है कैसे उसको कॉपी पेस्ट करके भारत में उसको इंप्लीमेंट किया जाए। भारत ने, रशिया ने हसीना गवर्नमेंट को बड़ी बार बोला कि तुम्हारे कंट्री में ये आग आने वाली है, संभल जाओ। ये तो चीज़ हम भी MODI जी को बड़ी देर से समझा रहे हैं कि MODI जी ये आग हमारे देश में भी आने वाली है, आ चुकी है। राहुल गांधी सारी दुनिया के फोर्सेस को जोड़कर हमारे देश में आग लगाने की कोशिश कर रहा है। क्या MODI जी आपने हमारी बात सुनी? पता आपको भी है, लेकिन नोबेल प्राइज, मुझे लगता है नोबेल प्राइज के चक्कर में आपने देश का भट्टा बढ़ा देना एक दिन। और सारे हिंदू तंग हैं आज की डेट में कि यार कोई आंसर नहीं, कोई एक्शन नहीं, किसी चीज को रोकने का कोई प्रयास नहीं। और ये बड़ी ही अनफॉर्चुनेट चीज भी है। दोस्तों आप में से कई लोग बोलते हैं कि MODI जी कब बोलेंगे। मैं कहता हूं एक चीज हमेशा कि MODI जी ने बिना बोले काम किए हमेशा। मैं प्रे करता हूं कि इस बार जो MODI जी नहीं बोल रहे, इसमें बहुत बड़ा काम वो करने वाले हैं। I am praying that this time Modi ji will again do, जैसे डिमोनेटाइजेशन किया, चुपके से कर दिया, तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर भी चुपके से खत्म कर दिया, किसी को पता ही नहीं लगा। राम मंदिर चुपके से कर दिया, ट्रिपल तलाक चुपके से कर दिया, और कितने काम हैं तरक्की के इस देश में चुपके से कर दिए। मैं चाहता हूं कि इस बार भी MODI जी अगर चुप हैं, इस बार कुछ इतना बड़ा करेंगे कि सारी दुनिया को हक्का बक्का कर देंगे, जिस तरह से नेतन्याहू ने अब ये ना खड़े होके याहू वो ऐसे कर रहा है, वैसा ही मोदी जी भी करने वाले हैं। और हम सनातनी तो वेट कर रहे हैं उस चीज़ की, दस साल से वेट कर रहे हैं। इन कॉकरोचों का कोई इलाज किया जाए, इनके वक्फ वक्फ का कोई इलाज किया जाए, इनका जो पॉपुलेशन कंट्रोल है इसको किया जाए। मोदी जी को डिक्टेटर बोला जाता है। मोदी जी अगर टैग मिल ही चुका है आपको डिक्टेटर का, तो बन के दिखा दीजिए ना। क्यों आप रामचंद्र बनकर सब कुछ पुरुषोत्तम राम की तरह करने की कोशिश कर रहे हैं? हसीना ने भी यही कोशिश करी थी, क्या हुआ? गवर्नमेंट गिर गई। मैं जानता हूं कि आप हसीन शेख हसीना की तरह नहीं है, ना ही इंडियन जो आर्मी है वो बांग्लादेश की आर्मी की तरह हाथ फैला फुलाकर बैठने वाली है। यहां पर वो चीज़ें नहीं होगी जो वहां पर हो गई हैं, I understand that, लेकिन कोशिशें जारी हैं और बाई एक्सीडेंट कुछ भी हो सकता है। लेकिन मोदी जी आपने क्या बोला था? Nothing happens by accident, it is all part of a grand design. और जो बांग्लादेश में जो हुआ वो भी plan of a great design था। वहां पर सक्सेस मिल चुकी है डीप स्टेट को और राहुल गांधी को। आपको लगता है anything is going to stop them to do this in India also? अगर आप ऐसे ही चुप रहे तो ये आग जो बांग्लादेश में आज लगी है वो भारत में आते हुए देर नहीं लगेगी। वो तो जिहादी इकट्ठे कर रहा है राहुल गांधी बैठकर, जब से अमेरिका से आया है दिखाई ही नहीं देता। क्यों? पता उसको भी है कि ही is now, आपको भी पता है कि वो क्या कर रहा है। इस वक्त वो एक बड़े प्लान की तरफ वो चलता जा रहा है। डीप स्टेट ने उसको आशीर्वाद दे दिया है कि अगला प्रधानमंत्री भारत का तू ही बनेगा, मोदी की गवर्नमेंट तो गई। तो इसलिए अगर आपकी गवर्नमेंट करने वाली है उससे पहले कोई बड़ा काम तो कर जाइए, क्योंकि आप गए कि मोदी हटा तो गला कटा, ये हम सबको पता है, पता आपको भी है। तो क्यों हमें धकेलते हैं उस टाइम तक जहां पर हमारे गले काटे जाए। गुजारिश आपसे बार बार एक ही है कि जिस तरह से आज Yunus ने बाइडन के कान में जाकर बोला है we did it Joe, I want कि आप आठ बजे आएँ और आठ बजे आकर बोले We did it भारतवासियों, हमने पाकिस्तान का नामो निशान खत्म कर दिया है। We want this to hear from you, ताकि हिंदुओं को लगे यस हमारी गवर्नमेंट आई, उसने हमारे बारे में सोचा तो सही। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।